Hello guys, this is Sai dental vlogs और आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे वीडियो बनाने वाला हूँ। क्या osmf का रिवर्स होना पॉसिबल है कि नहीं? क्या हम osmf को फुल रिकवरी कर सकते हैं, कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? डिपेंड करता है आप क्या osmf कौन से स्टेज में है। अगर रिकवर भी होता है तो कितना टाइम लगता है, क्या-क्या स्टेप हमें लेने होते हैं osmf को रिवर्स करने के लिए। तो सबसे पहले स्टेजिंग के बारे में बात करते हैं। आपने तो पता ही होगा कि osmf के फोर स्टेजेस होते हैं। जो सबसे, जो जिसका प्रोग्नोसिस सबसे अच्छा होता है वो होता है first stage of OSMF, initial signs and symptoms. लेकिन आधे से ज़्यादा लोगों को पता ही नहीं चलता है कि उनका फर्स्ट स्टेज कब स्टेज थ्री में बदल गया, कब स्टेज फोर में बदल गया। तो काफ़ी लेट रियलाइज होता है लोगों को कि उनका जो osmf है काफ़ी हद तक बढ़ गया है। अब इनिशियल साइंस एंड सिम्टम्स में क्या होता है, जब भी हम कोई खाना खाते हैं तो हल्की से हल्की तीखी चीज़ बहुत ज़्यादा तीखी लगने लगती है। इतनी ज़्यादा तीखी लगने लगती है कि आंखों से वाटर जैसे पानी निकलने लगता है। तब आपका osmf इनिशियल स्टेजेस में है। आपको ये बात, आप क्या करते हैं कि काफ़ी लोग जैसे कि इस चीज़ को शेयर नहीं करते हैं अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ। तो इससे क्या होता है ना, उनके अंदर में ईगो रहता है, अरे मुंह जल रहा है तो कोई बात नहीं, हम और तीखा खाएंगे, ठीक है, और हम और स्पाइसी खाना खाएंगे, ठीक हो जाएगा, बॉडी है तो ठीक हो जाएगा। लेकिन बॉडी हमारी जो रिपेयर करती है ओवरनाइट टू थ्री डेज में, उसकी भी एक लिमिट होती है। एक लिमिट के क्रॉस होने के बाद वो बॉडी हार्म सह नहीं पाती है और आपको एक वार्निंग देती है in the form of ulcerations या फिर माउथ का सूख जाना, माउथ में ज़्यादा कैविटीज़ होना। तो इसलिए इनिशियल साइंस एंड सिम्टम्स ज़्यादातर अक्सर लोग इग्नोर कर देते हैं या फिर ओवर द काउंटर मेडिसिन ले लेते हैं। ओवर द काउंटर मेडिसिन मतलब कि किसी मेडिसिन स्टोर में जाते हैं और बोलते हैं कि मेरा माउथ जलन हो रहा है, तो they will give you some steroid cream, ठीक है, मोस्ट कॉमनली यही होता है। अब स्टेरॉयड क्रीम क्या करता है, मास्क द इन्फ्लेमेशन कर देता है, मतलब कि हमारे चेहरे पे मुखौटा लगा देता है। मतलब कि अगर हमारे ओवर माउथ में osmf है, इनिशियल साइंस सिम्टम्स है और आप स्टेरॉयड ऑइंटमेंट्स लगा लेते हैं, तो क्या होता है, सुपरफिशियल जो इन्फ्लेमेशन को कम कर देता है कुछ दिनों के लिए, पर अंदर में वो डिजीज रहता ही है। तो ये चीज़ जो हम लोग ओवर द काउंटर मेडिसिन जो इंडिया में इजीली अवेलेबल होती हैं, इसकी वजह से काफ़ी लोगों को हानि हो रही है। और ओवर द काउंटर जो ओवर द इंटरनेट हमारा जो इन्फॉर्मेशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है, अधूरी इन्फॉर्मेशन है और इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन है, जिसकी वजह से हमको थोड़े से भी अगर कोई बीमारी होती है, हम तुरंत उसके बारे में इतना रिसर्च कर लेते हैं कि हम एंग्जाइटी हमको हो जाती है। वैसे ही केस osmf के पेशेंट्स में भी होता है कि osmf के पेशेंट्स इनिशियली जब बर्निंग सेंसेशन होती है इग्नोर करके फिर सेकंड जब थर्ड स्टेज में आते हैं तो इतना ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं कि उस पैनिक के एंग्जाइटी में वो कुछ और नशा करना चालू कर देते हैं, लाइक स्मोकिंग और पान या फिर आपको सिगरेट्स या फिर अल्कोहल। तो जो रिवर्स रिवर्सिंग का जो प्रोसेस होता है that's a very long process, बहुत लंबा प्रोसेस होता है रिवर्स ऑफ OSMF का। तो इनिशियल साइंस एंड सिम्टम्स में अगर आपका है OSMF तो वो बहुत जल्दी रिवर्स हो जाता है, may be with in two years और थ्री इयर्स। तो इनिशियल साइंस सिम्टम्स क्या होते हैं? Burning sensation of the mouth, okay, salivation का रिडक्शन होना, और हमारे माउथ में एक, जब भी हम माउथ ओपन करेंगे एक टाइटनेस की फीलिंग होना, वो होता है इनिशियल सिम्टम्स। तो उसी स्टेज में डॉक्टर के पास जाना है, मेडिसिन प्रॉपरली लेना है। अब क्या-क्या मेडिसिन आप डाइट फॉलो करेंगे इसके लिए? तो सबसे पहले आपको अपने डाइट में कोई भी एसिडिक सब्सटेंस आपके बॉडी में जो होता है, जैसे कि हम अपने आयुर्वेदिक मेडिसिन में पढ़ते हैं कि जो जितना भी हमारा बॉडी में जो दोष होता है एसिडिक होने की नेचर की होने की वजह से होता है, जैसे कि पान हो गया, गुटखा हो गया, अल्कोहल हो गया, चाय हो गया, या फिर आपका कोई भी ओवर ईटिंग हो गया, फ्राइड फूड्स हो गया, ठीक है, ये सब होता है एसिडिक फूड्स। और हमारी बॉडी को एसिडिक से अल्कलाइन हमारा बॉडी को बनाना चाहिए। अल्कलाइन फूड, अल्कलाइन फूड मतलब हो गया आपका गाजर हो गया, कैरेट्स हो गया, आपका क्यूकुम्बर हो गया, ककड़ी हो गया, जो भी सैलड आइटम्स है, या फिर सीजनल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जो सीजनल फ्रूट्स होते हैं, संतरा और आपका जितना भी ग्रीन वेजिटेबल्स होते हैं, ये सब अल्कलाइन फूड्स होते हैं जो हमारी बॉडी को कूल डाउन करते हैं, ठंडा करते हैं, अंदर की एसिडिटी को कम करके अल्कलाइन बनाते हैं। बॉडी में फ्री रेडिकल्स जो हमारे बॉडी में घूम रहे हैं, जो आपको एजिंग करवाते हैं, आपके बाल वाइटनिंग कराते हैं, आपके रिंकल्स प्रोड्यूस कराते हैं, ये जो फ्री रेडिकल्स को ये सब चीज़ें कम करती हैं, तो हमारी बॉडी एसिडिक से अल्कलाइन होती है। अभी बॉडी जितनी अल्कलाइन रहेगी उतने आपके पेट में कम प्रॉब्लम होगी, आपके जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है आपका डाइजेशन अच्छा रहेगा, आपका फूड एब्जॉर्प्शन अच्छा रहेगा, आपकी विटामिन्स अच्छे से आपको बॉडी में मिल पाएंगी, ठीक है। उस टाइम पे आपके अंदर का जो मन भी अच्छा लगेगा, आपको एनर्जेटिक फील होगा, आपको फटीग कम फील होगा। एक्सरसाइज करने से भी बॉडी हमारी अल्कलाइन रहती है, ज़्यादा पानी पीने से हमारी बॉडी अल्कलाइन रहती है। तो जितना आपका बॉडी अल्कलाइन रहेगा उतना जल्दी आपको OSMF reverse करेगा। तो आपको डाइट में मॉडिफिकेशन लाना पड़ेगा, चाय वगैरह, अल्कोहल, सिगरेट, ये सब टोटली बंद करना पड़ेगा। आपकी बॉडी को डिटॉक्स करना पड़ता है उसमें। तो ऐसा नहीं कि आप सिर्फ गुटखा छोड़ देंगे तो उसमें वो जल्दी ठीक हो जाएगा। गुटखा छोड़ना तो एक बहुत बड़ा फैक्टर है, उसको करना ही है। उसके साथ ये सब चीज़ों में खाने में परहेज, फुल बॉडी एक्सरसाइज, योगा, प्राणायाम, ये सब भी बहुत ज़रूरी है करना। तो इससे नेक्स्ट स्टेज आपका स्टेज अगर टू या थ्री की बात करें तो स्टेज टू भी रिवर्सिबल होता है to some extent, okay. Stage three में पेशेंट्स में देखा हूँ मैं जब बीडीएस कर रहा था, ये स्टोरी मैं पहले ही बोल चुका हूँ, when I was doing my BDS third year, तब हम लोग OSMF के बारे में पढ़ते थे। तो मेरा एक फ्रेंड घूमने आया था एंड एट द टाइम मैंने उसका चेक किया तो उसको माउथ ओपनिंग उसकी कम थी, तो मैंने अपने प्रोफेसर्स के पास उसको जाके दिखाया तो OSMF diagnose हुआ था। एंड रिसेंटली उसको मैं अभी तीन चार साल पहले I met him, तो उसमें मैंने देखा कि उसका osmf कुछ भी नहीं है, पूरा रिकवर हो गया है, माउथ पूरा पिंक हो गया है। मतलब इसको लग गया है almost twenty years, fifteen to twenty years. मैंने टू थाउजेंड थ्री या फोर की बात कर रहा हूँ और आज है ट्वेंटी फोर आने वाला है। तो एट जो स्टेज थ्री osmf अगर रिवर्स हो सकता है ट्वेंटी ईयर्स के बाद भी, and patient is hale and hearty, तब उसकी उम्र अराउंड बाईस तेईस साल, ट्वेंटी फाइव थी, अभी थर्टी फाइव होगी, तो इतने थर्टी फाइव या फोर्टी फाइव के आसपास होगी। तो इतने सालों बाद पेशेंट अगर रिकवर कर रहा है तो इनिशियल स्टेजेस तो जल्दी रिकवर होते हैं, लेकिन स्टेज थ्री रिकवर होने में बहुत टाइम लगता है। अच्छा, मेरा फ्रेंड का एग्जांपल ये मतलब ये नहीं कि किसी और का भी उतना ही टाइम लगेगा या फिर किसी का इरिवर्सिबल भी हो सकता है। अगर आपके आपको ये डिपेंड करता है आप क्या खाते थे। जैसे आपने गुटखा खाया तो बहुत सारे ट्रक ड्राइवर्स या फिर बहुत लोग ना गुटखा खा के ही सो जाते हैं, तो अंदर में उनके बैक ऑफ द माउथ में गुटखा जम जाता है और वहाँ पे काफ़ी देर तक स्टोर रहता है, अगले दिन वो कुल्ली करते हैं। तो जो फाइब्रोटिक बैंड्स हमारे होते हैं ना, वो डिपेंड करता है कि कहाँ पे बना है। अगर आपके पोस्टीरियर फॉशियल पिलर्स या फिर टॉन्सिल्स के पास अगर आपके फाइबर्स हैं या फिर बहुत मोटे मोटे हार्ड फाइबर्स हैं, तब उस स्टेजेस में रिवर्स करना बहुत मुश्किल है और काफ़ी टाइम, मतलब इफ़ यू आर लकी काफ़ी टाइम होगा तो वो ठीक होगा, नहीं तो वो वैसे ही रह जाता है, एकदम हार्ड फाइबर हो जाता है, जिसको अगर आप सर्जरी भी करेंगे काट के लेज़र से या फिर बीबी ब्लेड से कैसे भी सर्जरी करेंगे तो वापस वो वैसे ही हो जाता है, उल्टा और ज़्यादा बंद हो जाता है। सर्जरी कभी भी osmf में ना करवाएं, that's totally wrong to do it. ये हो गया osmf की बात। और स्टेज फोर में माउथ ओपनिंग तो बिल्कुल बंद रहता है। अच्छा, काफ़ी लोग ये भी पूछते हैं कि सर osmf मतलब कैंसर, ये बिल्कुल गलत बात है। osmf को माना जाता है एक pre malignant condition, a condition in which which has more tendency to convert into cancer. It's a condition of the body. जैसे एक सिंपल वे में तरीका बताता हूँ मैं, एक बूढ़ा आदमी को आप धकेलोगे तो वो गिर जाएगा, एक यंग आदमी को अगर आप धकेलोगे तो वो थोड़ा सा अटक जाएगा। तो ओल्ड आदमी में ताकत नहीं रहती है तो इसलिए वो गिर जाता है, यंग आदमी में ताकत रहती है इसलिए वो संभाल लेता है अपने आप को। वैसे ही osmf बॉडी की कंडीशन और माउथ की कंडीशन को ऐसे वीक कर देता है कि उसमें इम्यून सिस्टम अटैक करती है। कोई भी आप एक्सटर्नल एंटीजन अगर लेते हैं तो वो कैंसर होने के चांसेस उसमें बढ़ जाते हैं। It itself is not an cancer. OSMF खुद एक कैंसर नहीं है, osmf एक स्टेज है, डिफरेंट स्टेजेस है। म्यूकोसा आपकी टाइट हो जाती है और वहाँ पे कुछ भी अगर आप उसके ऊपर और अगर आप पान गुटखा खाएंगे तो उसमें ल्यूकोप्लेकिया हो जाएगा या फिर एरिथ्रोप्लेकोप्लेकिया हो जाएगा या फिर हेरी ल्यूकोप्लेकिया या फिर आपका पॉलीफरेटिव वेरिकोस ल्यूकोप्लेकिया होने के चांसेस हैं। उसमें मैलिग्नेंट अल्सरेशंस होने के भी चांसेस हैं। अभी मैंने कुछ दिन पहले एक पोस्ट भी डाली थी जिसमें पेशेंट ने गलत ट्रीटमेंट करके उनका कैंसर में डेवलप हो गया, आप मेरे पोस्ट में जाके देख सकते हैं। तो उस पेशेंट को osmf भी था।
तो अगर किसी को osmf है, सबसे पहले आप अपना ओपीजी एक्सरे करवाएँ, जिसमें सारे टीथ आ जाते हैं। कोई भी टीथ में केरीज वगैरह है तो उसकी फिलिंग या फिर एक्सट्रैक्शन करवाएँ। उसके बाद आप अपना डाइट जो मैंने बोला उसको फॉलो करें। एल्कलाइन डाइट के बारे में जो बात कर रहा हूँ, प्रॉपर फूड डाइट, एंटीऑक्सीडेंट मैं बहुत सारे प्रिस्क्राइब करता हूँ पेशेंट को। ऑक्सीटार्ड हो गया, वीकॉर हो गया, एंड हिमालय ड्रग्स भी बहुत अच्छा है, बनाता है ऑक्सीटार्ड, एंड वीकॉर गोल्ड भी हो गया सिंडिकेट फार्मा का, और भी बहुत सारे एंटॉक्सिड हो गया, मैक्टोटल, बहुत सारे ऐसे मल्टीविटामिन है। पर्टिकुलरली मैंने देखा हूँ कि कोएंजाइम क्यू बहुत अच्छा काम करता है osmf में और white lesions में। कोएंजाइम क्यू एक आ, है, उसका हंड्रेड एम जी का कोएंजाइम क्यू आता है कैप्सूल्स, तो it's quite expensive. Coenzyme Q two hundred भी आता है, वो और ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। और करक्यूमिन बहुत अच्छा काम करता है osmf के रिवर्सल में। करक्यूमिन जो हमारे हल्दी के अंदर पाया जाता है। फिर आपका आ गया लाइकोपिन एक्सट्रैक्ट, ठीक है, उसका अगर आप अगर उसका जो डिफरेंट फॉर्मुलेशन आते हैं, five thousand micrograms N C G micrograms, eight thousand micrograms की भी कैप्सूल आती हैं, टेन थाउजेंड माइक्रोग्राम्स की भी कैप्सूल आती है। तो नेचुरल टोमेटो में जो होता है लाइकोपिन, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, नेचुरल हल्दी यूज़ कर सकते हैं। You can also use aloe vera in your mouth, aloe vera आप यूज़ कर सकते हैं टॉपिकल एप्लीकेशन। बहुत सारे लोग ऑयल पुलिंग भी करते हैं। ऑयल पुलिंग मतलब कि कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल जो होता है ना, उसको माउथ में लेके आप मसाज कर सकते हैं ताकि आपके फाइबर्स थोड़े लूज हों। और एक और बहुत अच्छा तरीका है फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाना osmf की माउथ ओपनिंग के लिए। फिजियोथेरेपिस्ट क्या करते हैं, एक्सटर्नली आपको अल्ट्रासाउंड देते हैं, जिससे आपके फाइबर्स थोड़े से रिलैक्स होते हैं और माउथ ओपनिंग होने में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ती है, इससे माउथ ओपनिंग हमारी बढ़ती है। तो ये सब बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि osmf को धीरे धीरे रिवर्स करते हैं। और इसमें चिंता करने वाली जो लोग कोई बात नहीं है कि धीरे धीरे अपने डॉक्टर के पास जाए, ज़्यादा डॉक्टर्स चेंज मत करें और अपना जो भी प्रॉब्लम है खुल के बताएं, मेडिसिन प्रॉपरली खाएं। अगर आप ऐसे ही छोड़ दोगे तो क्या होगा कि वो चीज़ कभी ठीक नहीं होगी, खुद से खुद आपको हेल्प करनी पड़ेगी, माउथ ओपनिंग एक्सरसाइज करना पड़ेगा, डॉक्टर्स कंसल्ट करने पड़ेंगे, तभी ये बीमारी जड़ से मिट पाएगी। तो चलिए आज का वीडियो यहीं तक बनाते हैं, अगला वीडियो सून आएगा। And wish you all a very happy new year. Take care, love you all, bye bye.